उत्तराखंड में आम लोगों से लेकर पुलिस कर्मियों तक में बढ़ती सांप्रदायिकता को लेकर मेरा पिछला जो वीडियो था वो जितने भी लोगों ने देखा उनमें से कई लोगों ने कमेंट लिखे। हालांकि इस वीडियो पर कुछ नफरती भी आए, उनमें से कुछ के कमेंट इतने अशोभनीय थे कि उन्हें हटाना पड़ा। इसके बावजूद ज्यादातर ने वीडियो को मौजूदा वक्त की जरूरत बताया। कुछ ने तो वो भी लिखा जिसके काबिल मैं खुद को नहीं समझता। फिर भी ऐसे कमेंट लिखने वालों का मैं हृदय से आभार करता हूं। आज कुछ आंकड़ों के सहारे जानने की कोशिश करेंगे कि उत्तराखंड के कुछ लोग और खासकर पुलिसकर्मी किस तरह से नफरत की इस खाई में इतने धंस चुके हैं कि उनका अब इससे बाहर निकलना संभव नहीं लगता। बावजूद इसके हम अपने प्रयास जारी रखेंगे। तमाम अमर्यादित कमेंट के बावजूद हम हार नहीं मानेंगे। इस तरह के कमेंट का एक अर्थ ये भी तो है कि हमारी बात सही जगह पहुंच रही है और नफरत के सौदागरों की कुलबुलाहट बढ़ रही है। नमस्कार, बात बोलेगी चैनल पर आपका स्वागत। मेरा नाम है trilochan bhatt और मैं करता हूं जन सरोकारों की बात। दोस्तों, जन सरोकारों की बात करने के लिए मुझे कहीं से कोई पैसा नहीं मिलता, जैसा कि मैं हर वीडियो में कहता हूं। मेरी आमदनी का कोई जरिया नहीं है। आप यदि मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करते, वीडियो अंत तक नहीं देखते, लाइक कमेंट नहीं करते, दूसरे लोगों तक नहीं पहुंचाते, तो मेरी मेहनत बेकार चली जाती है। उम्मीद है आप सहयोग करेंगे। उत्तराखंड में मुसलमानों के प्रति लगातार घृणा परोसी जा रही है। जरा ये वीडियो क्लिप देखिए, ये किसी सोशल मीडिया चैनल की क्लिप है और इन दिनों काफी वायरल हो रही है। जिसने भी ये वीडियो बनाया उसका आभार। पहले वीडियो क्लिप देखिए, फिर बात करते हैं।
पानी की तो बड़ी दिक्कत हुई थी। हम तो मतलब तीन किलोमीटर पानी ना। हमन ब्लॉक में बताया नहीं कि मतलब है कि जो जानवर थे जी बिल्कुल घर के नजदीक आना है ना, तो यूँ क्या उपाय छ? तो उन बोल भाई यूँ बांध रुका रो यो सुंगर रुका जानवरों की बात हम नहीं करेगा।
सोलह।
ये इक्यानबे में बना चाहिए, उन्नीस सौ इक्यानबे नब्बे में।
नब्बे में।
हाँ, मतलब पूर्ण बन चाहिए, पाँच साल लगे मतलब बनाने में।
अच्छा।
हाँ।
हाँ, या गौड़ा वोड़ा।
हाँ, खेती बाड़ी करन गौड़ बसेर छ ना।
भैंस।
नहीं।
भैंस तो ये बता चाहिए अब नहीं।
हाँ। अब नहीं।
हाँ।
मैंने इस वीडियो के कुछ सेकंड के हिस्से ही यहां इस्तेमाल किए हैं। परस्पर सद्भाव के हिमायती और देश के संविधान में आस्था रखने वाले कई लोगों ने इस क्लिप को अपने अपने कमेंट के साथ शेयर किया है।
वरिष्ठ पत्रकार और सामाजिक कार्यकर्ता राजीव नयन बहुगुणा ने इस क्लिप को शेयर करते हुए जो कमेंट लिखा है वह बड़ा संदेश देता है। उन्होंने लिखा, इस गढ़वाली मुसलमान को कहां भेजोगे जो न उर्दू जानता है न जिसे बैरिस्टर ओवैसी से कोई वास्ता है। उसे गढ़वाली के सिवा कोई भाषा नहीं आती, हिंदी भी गढ़वाली मिश्रित बोलता है। वह अपने धर्म और जाति के बारे में यही बता पाता है, भैड़ गांव पौड़ी गढ़वाल। बात आगे बढ़ाने से पहले राज्य के पुलिस महानिदेशक के बयान पर गौर करना चाहिए। वे रुद्रप्रयाग के कुछ गांवों में मुसलमानों का प्रवेश वर्जित संबंधी बोर्ड लगाए जाने के मामले में अपनी बात कह रहे हैं और संवैधानिक व्यवस्था को एक तरफ रखकर बोर्ड लगाने वालों का बचाव करते हुए प्रतीत हो रहे हैं। इस संबंध में उनका जो वीडियो पुलिस ने अपने Facebook Page पर डाला है वह एक न्यूज एजेंसी को दिया गया उनका इंटरव्यू है, इसलिए यहां लगाना संभव नहीं है। कॉपी करने का स्ट्राइक भिजवा देंगे भाई लोग। पुलिस वाले इतने सांप्रदायिक क्यों हैं? इस सवाल का जवाब तलाशते हुए मुझे Dehradun के वरिष्ठ पत्रकार अरविंद शेखर की कुछ खबरें मिली। खबर हालांकि पुरानी है लेकिन चौंकाने वाली है। Centre for the study of developing society की status of policing in India police adequacy and working condition report 2019 पर आधारित ये खबर कहती है कि उत्तराखंड के 50% पुलिसकर्मी गौहत्या के मामले में भीड़ द्वारा दी जाने वाली सजा को उचित मानते हैं। भीड़ ऐसे मामलों में कौन सी सजा देती आई है आप जानते हैं। कितना अफसोसजनक है कि जो पुलिस कानून का पालन करवाने के लिए जिम्मेदार है, जो पुलिस लोगों को संवैधानिक दायरे में रखने के लिए काम करती है, उसके आधे कर्मचारी भीड़ की सजा को सही मानते हैं। दूसरे शब्दों में कहें तो उत्तराखंड में 50% पुलिसकर्मी ऐसे हैं जिनका कानून व्यवस्था पर कोई विश्वास नहीं है और वे भीड़ द्वारा हाथों हाथ सजा दिए जाने का समर्थन करते हैं। हालांकि ऐसा मानने वाले पुलिसकर्मी दूसरे राज्यों में भी हैं, लेकिन उत्तराखंड में उनका प्रतिशत राष्ट्रीय औसत से ज्यादा है। हम उत्तराखंड के लोग अक्सर बात करते हैं पड़ोसी राज्य हिमाचल प्रदेश की, तो यहां बता दें कि हिमाचल प्रदेश में भी भीड़ की सजा के हिमायती पुलिस कर्मचारियों की संख्या सिर्फ 29% है। उत्तर प्रदेश, जिसे सांप्रदायिकता में सबसे आगे बताया जाता है, वहां भी उत्तराखंड से कम पुलिस वाले भीड़ की सजा के हिमायती हैं। इतना ही नहीं, उत्तराखंड के ज्यादातर पुलिसकर्मी एससी एसटी एक्ट में दर्ज की जाने वाली ज्यादातर शिकायतों को फर्जी मानते हैं।
ऐसा मानने वाले पुलिसकर्मियों की संख्या है चौरानबे प्रतिशत। सैंतीस प्रतिशत पुलिसकर्मी मानते हैं कि एस सी एस टी एक्ट में दर्ज की जाने वाली ज्यादातर शिकायतें फर्जी होती हैं। चालीस फीसदी पुलिस वाले मानते हैं कि एक हद तक इस तरह की शिकायतें फर्जी होते हैं और सत्रह प्रतिशत मानते हैं कि दुर्लभ मामलों में ये शिकायतें फर्जी होती हैं, यानी कुल मिलाकर चौरानवे प्रतिशत। केवल छह प्रतिशत पुलिसकर्मी मानते हैं कि इस तरह की शिकायतें फर्जी नहीं होती। इस आंकड़े को देखने के बाद आपके मन में भी जरूर ये बात आएगी कि पुलिस में मुस्लिम और एससी एसटी कर्मचारियों की संख्या कितनी होगी। मैंने जानने का प्रयास किया तो पता चला कि इस तरह की सूचना को सार्वजनिक करने पर 2015 से पाबंदी है। तो ऊपर दिए गए आंकड़ों का मतलब क्या ये मान लिया जाए कि उत्तराखंड पुलिस में मुसलमान और एससी एसटी समुदाय के कर्मचारियों की संख्या केवल छह प्रतिशत है। कुल मिलाकर बात यह है कि उत्तराखंड के हमारे लोगों को छोटे छोटे व्यवसायी, रेडी फेरी वाले ये तो नजर आ जाते हैं और वो भी मुसलमान, लेकिन जिन बाहरी धन्नासेठों ने पूरे के पूरे पहाड़ खरीद लिए हैं वे नजर नहीं आते। ऋषिकेश से आगे पहाड़ों की तरफ गंगा नदी के आसपास नजर नजर दौड़ाई आपने कभी? दर्जनों की संख्या में जो बड़े बड़े होटल बन रहे हैं, रिजॉर्ट बन रहे हैं, वो ये किस भीतर वाले के हैं? क्या इन धन्नासेठों के खिलाफ प्रवेश वर्जित का बोर्ड लगाने की हिम्मत है हमने? नहीं है ना। दरअसल हमारे निशाने पर सिर्फ गरीब गुरबे किस्म के लोग हैं। इससे इनकार नहीं किया जा सकता है कि इन फेरी रेड़ी वालों में कुछ आपराधिक प्रवृत्ति के हो सकते हैं, लेकिन वैसे अपराधी नहीं जैसे अंकिता के हत्या करने वाले। और नदियों के किनारे हमारी जमीनों पर जो बड़े-बड़े होटल रिजॉर्ट बन रहे हैं, आने वाले दिनों में वहां क्या-क्या होगा, इनमें हमारे लोगों का किस-किस तरह से शोषण किया जाएगा, इसकी तो हम कल्पना भी नहीं कर सकते। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आप महसूस करते हैं कि इस वीडियो को बनाने में थोड़ी बहुत मेहनत की गई है और आपको इससे कुछ काम की जानकारी मिली है, तो लाइक कमेंट के साथ शेयर भी जरूर करें। यदि आप समर्थ हैं तो अपने जेब खर्च में से एक छोटी सी राशि निकालकर आर्थिक सहयोग करें। आप YouTube पर वीडियो के नीचे ज्वाइन बटन पर जाकर या सुपर थैंक्स पर जाकर सहयोग कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में बैंक डिटेल भी है। आप यदि सहयोग करेंगे तो मैं इस काम को आगे बढ़ा पाऊंगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और Facebook Page फॉलो करें। baatbolegi डॉट कॉम भी जरूर देखें। जल्दी मिलते हैं एक और वीडियो के साथ। नमस्कार।